तो आज मेरे किचन में एक ऐसी डिश बन रही है जो हो सकता है सबकी फेवरेट ना हो, लेकिन जब आप इसे कहीं स्पेशल जगह जैसे भंडारे, मंदिर या प्रसाद के तौर पे खाते हैं तो ये सबको बहुत अच्छी लगती है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं Kaddu की, Pumpkin या पेठा या फिर सीताफल भी इसे कहा जाता है। Hello guys, welcome back to My Fauji Baksaa. तो चलिए स्टार्ट करते हैं एक अमेजिंग रेसिपी खट्टे मीठे Kaddu की सब्ज़ी की। तो सबसे पहले हमने Kaddu लिया है, ग्रीन वाला Kaddu आप ले सकते हैं जो आजकल के टाइम में आया हुआ है, हर जगह अवेलेबल है। तो मैंने उसको छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है। यहाँ पर मैंने लिया है Kaddu, तो आधा किलो के करीब Kaddu लिया है और दो टमाटर को आप बारीक काट सकते हैं। यहाँ पर मैंने कच्चा आम भी लिया है क्योंकि इस मौसम में खूब आ रहे हैं, अगर नहीं है तो आप अमचूर भी डाल सकते हैं। कड़ी पत्ता, गुड़, लाल मिर्च, तेज पत्ता, हरी मिर्ची, अदरक ग्रेट किया हुआ, मेथी, जीरा, सौंफ और हींग जो कि बहुत इम्पोर्टेंट है। तो ये सब मसाले हमें चाहिएंगे एक अमेजिंग सी खट्टा मीठा Kaddu बनाने के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और ज़रूर याद रखिएगा, इस रेसिपी के लिए आपको सरसों का तेल ही यूज़ करना है, उसके बिना वो ऑथेंटिक टेस्ट आएगा ही नहीं। चाहे आप रिफाइंड डालिए, चाहे घी डालिए देसी, लेकिन जो टेस्ट सरसों के तेल में आता है वो नहीं आएगा। तो यहाँ पर तेल मेरा गर्म हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे जीरा। करीबन 30 सेकंड के बाद जीरा अच्छा सा गोल्डन ब्राउन हो जाएगा। उसके बाद हम इसमें डालेंगे मेथी दाना। मेथी दाना डालना इम्पॉर्टेंट है, कोई भी मसाला स्किप ना करें, नहीं तो वो ऑथेंटिक टेस्ट आएगा ही नहीं। फिर मैंने यहाँ पर सौंफ डाली, उसके बाद मैंने ग्रेट किया हुआ अदरक डाला है। अब इसमें जाएगा हींग, तो हींग को भी स्किप ना करें। फिर यहाँ पर मैंने डाला है तेज पत्ता। जस्ट 15-15 सेकंड में ये इजीली भुन जाता है, तो आप चलाते रहें इसको कंटिन्यूसली। कड़ी पत्ता डाला है इसके बाद, जब कड़ी पत्ता आपको लगे ऐसे आवाज़ आने लगी और वो थोड़ा सा भुन गया है, उसके बाद इसमें लाल मिर्च और हरी मिर्च डालें। अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो थोड़ा सा ध्यान रखें मिर्च का, तो आप कोई एक मिर्च स्किप भी कर सकते हैं। इसके बाद इसमें डलेगा टमाटर। आप चाहें, अगर आपके पास खटाई कम है या फिर अगर आप कच्चा आम नहीं डाल रहे हैं तो यहाँ पर आप एक दो टमाटर और बढ़ा सकते हैं और साथ में आप यूज़ कर सकते हैं अमचूर पाउडर। लेकिन यहाँ पर मेरे पास है कच्चा आम, तो मैं इसीलिए सिर्फ दो टमाटर ले रही हूँ। इसको ढककर रख देते हैं और तब तक हम बनाते हैं अपना सीक्रेट मसाला, जिसमें मैंने डाला है यहाँ पर धनिया पाउडर, गरम मसाला, नमक और हल्दी।
और इसके बाद मैंने यहाँ पर डाला है इसका थोड़ा सा इसमें पानी, आधा कप के करीब पानी। इस तरह से ही मसाला बनाइएगा। सारे सूखे मसाले आप यहाँ पर पानी में डाल के मिक्स करेंगे और फिर यही मसाला जाएगा टमाटर में। तो टमाटर यहाँ पर हमारा गल चुका है। अब ये जो मसाला बनाया है इसको इसी तरह से डालिएगा, अमेजिंग टेस्ट आएगा। जो भी सारे फ्लेवर्स हैं टमाटर में गए हुए, उसमें सारा जो लिक्विड फॉर्म में हमने सारा मसाला डाला है वो अच्छे से मर्ज हो जाएगा। तो आप कोशिश कीजिएगा इसी तरह डालें। बस यहाँ तक का एफर्ट था। उसके बाद आपको यहाँ पे सीधा Kaddu डालना है जो आपने काटा हुआ है। देखिए अब मैं आपको बताती हूँ, कुछ लोग क्या करते हैं, Kaddu को अलग से बॉईल कर लेते हैं आलू के जैसे, और इस स्टेज में वो बॉइल्ड Kaddu डालते हैं। तो आप उस तरह से भी बना सकते हैं अगर आपके पास टाइम कम है, नहीं तो आप इस तरह से भी बना सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने डाला है आधा कटोरी के करीब करीब कच्चा आम और इसको ढक कर रख देते हैं। इसमें आपको अलग से पानी डालने की ज़रूरत नहीं होती क्योंकि Kaddu में ऑलरेडी वाटर कंटेंट होता है और आप इसको ढक कर भी रख रहे हैं तो स्टीम से ही ये पक जाएगा। देखिए कितना पानी अभी आपको दिख रहा है जबकि मैंने इसमें नहीं डाला है। तो यहाँ पर हमने वो जो टुकड़ा मैंने आपको दिखाया था उतना गुड़ मैंने यहाँ पर उसको तोड़कर डाला है। इस स्टेज पे हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर ढक दिया है मैंने। तो करीब करीब इसमें कम से कम 15 से 20 मिनट आपको सब्जी को सिर्फ पकाने में लग जाएंगे। अब यहाँ पर आप एक मैशर की हेल्प से इसको मैश कर सकते हैं क्योंकि KadduKiSabzi खड़ी-खड़ी बिल्कुल अच्छी नहीं लगती जिसमें पीसेस पीसेस अलग दिखें, तो वो थोड़ा सा सॉफ्ट होना चाहिए। इस स्टेज पे मैंने यहाँ पर डाला है नमक। नमक आप ऑलरेडी डाल भी चुके हैं मसाले में, तो थोड़ा ध्यान दीजिएगा, नमक अपनी सेहत के अनुसार डालिएगा। अब ये ऑलमोस्ट तैयार हो चुकी है, तो बस पाँच मिनट के लिए और ढक के रखेंगे ताकि एकदम सॉफ्ट सब्जी बन जाए। और अब हम सर्व करते हैं इसको गर्मा-गर्म पूरी के साथ। बहुत ही अमेजिंग सब्ज़ी बनेगी, बच्चे बड़े सब बड़े शौक़ से खाएंगे। तो चलिए आप भी ट्राई कीजिए और अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे, करा है तो आप प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, एकदम फ्री है ये। And it gives me motivation to post such more videos. So bye bye, take care guys.